दोस्तों जैसे कि अभी मेरा फ़ोन देख रहे हो, मेरे फ़ोन में इस तरह का ऐड आ गया है और इस ऐड को बोलते हैं डिस्प्ले ऐड। जो आपके फ़ोन में कोई ऐसे ऐप को ओपन करते हो, ऐप को ओपन करने से पहले ऐड दिखाते हैं और ऐसे ऐसे ऐड आते हैं जिसको बोलते हैं मिसलीडिंग ऐड। जो ऐड किसी के सामने आ जाता है उस टाइम आपको बहुत ज़्यादा शर्म लगता है कि ऐसे ऐड क्यों आता है। और अगर आप चाहते हो आपका फ़ोन में कोई भी ऐप ओपन करने के बाद ऐड ही ना आए तो आप क्या करोगे? इस तरह का बार बार ऐड से आप बहुत ज़्यादा परेशान हो तो उस टाइम आपको क्या करोगे, इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो को ध्यान से देखो। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, जो वीडियो देख रहे हो इसी खुशी में दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी आपको सब्सक्राइब करके इसके साथ जो बेल है ये ऑल बेल पे दोस्तों आपको दबा के रख देना है। इसके साथ साथ जो वीडियो देख रहे हो कमेंट बॉक्स में एड ए कमेंट आएगा तो एड ए कमेंट पे आपको दोस्तों एक कमेंट कर देना है, add ads off ads off करके एक कमेंट ज़रूर कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, इसके लिए कोई भी थर्ड पार्टी ऐप को इंस्टॉल करने का ज़रूरत नहीं है। इसके लिए आपके फ़ोन में आपके फ़ोन के सेटिंग से आप जो है ऐड को बंद कर सकते हो। तो इसके लिए आपके फ़ोन के सेटिंग पे जाना होगा। सेटिंग पे जाने के बाद देखो एक सेटिंग मिलता है जिसका नाम है प्राइवेट डीएनएस। और ये जो सेटिंग है हर एंड्रॉयड फ़ोन में होता है, किसी किसी एंड्रॉयड फ़ोन में एडिशनल सेटिंग पे होता है, किसी किसी फ़ोन में अलग अलग सेटिंग पे होता है। तो इसीलिए आपको करना क्या होगा, आपके फ़ोन में आके सर्च सेटिंग में प्राइवेट डीएनएस सर्च कर लो। जैसे आप प्राइवेट डीएनएस सर्च करोगे तो इस तरफ से मिल जाएगा। तो आपको इसी प्राइवेट डीएनएस पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे ऑफ रहेगा या तो ऑटो रहेगा। तो आपको करना क्या होगा, private DNS provider host name पे क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे एक लिखना होगा और यहाँ पे क्या लिखना होगा ध्यान से देखो, D N S dot A D G U A R D guard dot com. ध्यान से समझो वीडियो को, D N S dot ad guard dot com लिख के सेव कर लेना होगा। यही सेटिंग, पहला सेटिंग आपको यहाँ पे कर देना है। जैसे प्राइवेट डीएनएस पे क्लिक करोगे, ऑफ को हटा के private DNS provider host name पे D N S dot AdGuard dot com लिख के सेव कर देना है, ठीक है। और ये हो गया पहला सेटिंग। दूसरा सेटिंग जो आपके गूगल क्रोम है, गूगल क्रोम पे आना होगा। गूगल क्रोम पे आने के बाद सिंपली थ्री फुल स्टॉप पे क्लिक करना होगा। उसके बाद सेटिंग पे क्लिक कर देना होगा। सेटिंग पे क्लिक कर देने के बाद दोस्तों थोड़ा नीचे आ जाना होगा, साइट सेटिंग करके एक मिलेगा, जैसे कि देख पा रहे हो, तो इसी साइट सेटिंग में क्लिक कर देना होगा। और साइट सेटिंग पे क्लिक कर देने के बाद बहुत सारे ऐसे सेटिंग मिल जाता है। उसके बाद आपको थोड़ा नीचे आ जाना होगा। जैसे थोड़ा नीचे आ जाओगे तो एड्स करके एक सेटिंग मिल जाएगा, जिस सेटिंग का नाम होगा इंटरसेप्टिव एड्स। ये देखो, देख सकते हो इंटरसेप्ट एड्स, तो इसमें आपको अलाउ रहेगा। तो यहाँ पे any site that you visit can show any ad to you, इसको आपको ऑफ कर देना होगा। ये ऑफ कर दोगे तो ads are blocked on site known to show, देख सकते हो, और मिसलीडिंग एड्स जो आपको मैंने बताया था। तो ये बस आपको ये ये दो सेटिंग को आपको आपके फ़ोन में करना है। कर देने के बाद उसके बाद जो है आप आपके फ़ोन में कोई भी ऐप को ओपन करो या या कुछ भी करो। जैसे मैं इस और एक ऐप को ओपन किया, ओपन करने के बाद यहाँ पे मैं इसमें गया, जाने के बाद देखो लोडिंग हो रहा है लेकिन ऐड कभी नहीं आएगा और मिसलीडिंग ऐड तो आएगा ही नहीं। और यहाँ पे देख सकते हो लोडिंग होगा लेकिन ऐड नहीं आएगा। आपके फ़ोन में अगर डिस्प्ले ऐड से आप ज़्यादा परेशान थे, आज के बाद आपके फ़ोन में ऐड आना बंद हो जाएगा। तो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया और वीडियो से थोड़ा भी हेल्प लगा तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।